हेलो बच्चों, मैं हूं shubham gupta और आज हम साथ मिलकर समझने जा रहे हैं कक्षा दसवीं के पाठ्यक्रम की एक और कविता। बच्चों, ये जो पोयम है ये ऋतुराज जी की रचना है। इस पोयम का शीर्षक है kanyadaan. पोयम के बारे में बताने से पहले दो लाइन में मैं आपको ऑथर के बारे में बता देता हूँ। कवि के बारे में जानना ज़रूरी है। आपको इनके बारे में एक दो चीज़ें ही जाननी ज़रूरी है। पहली चीज़ तो ये कि ऋतुराज जी जो हैं ये करीब 1940 के दशक के कवि थे, 20वीं सदी के। ये वो दौर था जब भारत आज़ाद नहीं हुआ था, है ना। आज़ादी के बाद हिंदी साहित्य काफ़ी हद तक डिमिनिश होना, कहते हैं ना कि कम होने लगा, कि उसकी रुचि जो है, जो लोग रुचि रखते थे हिंदी साहित्य में, वो कम हो गई। खैर, यहाँ पे पॉइंट ये है कि 1940 से पहले का जो दशक था, 1900 से ले-, माफ़ कीजिएगा, हाँ, 1900 से लेकर 1940 तक, ये दशक छायावादी कवियों का दशक था। ये वही समय है जब महादेवी वर्मा जी, प्रेमचंद जी और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, उनकी कविता है आपको उत्साह और अट नहीं रही है, ये लोग काफ़ी प्रसिद्ध हुए। छायावाद युग जो है हिंदी साहित्य का, वो इसी समय में मशहूर था। ऋतुराज जी के बारे में आपको ये चीज़ जाननी ज़रूरी है कि हालांकि ये उसी दौर में पैदा हुए जब महादेवी वर्मा और निराला जी जैसे कवि थे, पर इन्होंने हमेशा अपनी रचनाओं का विषय समाज को बनाया। छायावादी कव-, कवि क्या करते थे कि वो श्रृंगारिकता लिखते थे, श्रृंगार रस के बारे में लिखते थे, मतलब प्रेम के बारे में लिखते थे, या प्रकृति के सौंदर्य का विवरण करते थे, या सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वो इनडायरेक्टली बातें करते थे। इसलिए छायावाद युग में जितने भी कवि हुए हैं उनकी कविताओं को समझना थोड़ा कठिन होता है, है ना। पर ऋतुराज जी जो थे, इन्होंने प्रकृति को, इन सब चीज़ों को कभी अपनी कविताओं का विषय नहीं बनाया, इन्होंने समाज को बनाया। समाज में अगर सुख है तो ये सुख के बारे में लिखते थे, और बड़े से बड़ा दुख है तो ये दुख के बारे में लिखते थे। सुख दुख कोई बहुत अच्छी चीज़ हो या फिर कोई बहुत घिनौना काम हो समाज में, कुरीतियाँ हो, अच्छी प्रथाएं हो, धर्म हो, संस्कृति हो, नियति हो, ये हमेशा इन सब चीज़ों के बारे में लिखते थे। तो ये ऋतुराज जी की खासियत थी कि ये उस युग में पैदा हुए जब इनडायरेक्टली बातें करने का दौर सा चल रहा था, पर इन्होंने हमेशा सरल शब्दों में सरल संदेश देने का प्रयास किया। ये जो कविता है kanyadaan, आप देख सकते हैं, ये आपकी टेक्स्ट बुक का ही पीडीएफ है, आगे नहीं है, आगे मैंने कुछ स्लाइड्स अटैच की हैं। उसमें ये है कि, आ, kanyadaan कविता जो है बेसिकली वो इस बारे में है कि माँ और बेटी, माता और पुत्री के संबंधों के विषय में उसके ऊपर ये प्रकाश डालती हैं। पर्टिकुलरली या फिर प्रामाणिक तौर पे उनके संबंध पर नहीं, एक माता और अपनी पुत्री के विषय में क्या सोचती है जब वो उसे किसी पुरुष के हाथ सौंप देती है, उसी को kanyadaan कहा जाता है। kanyadaan जो है वो शादी में आखिरी रस्म के तौर पे भी निभाया जाता है। जब तक कन्यादान ना हो विवाह संपन्न नहीं माना जाता। तो ये जो कविता है इसमें यही है कि माता के मन की व्यथा क्या है अपनी पुत्री का हाथ किसी और पुरुष के हाथ में देने से पूर्व, और फिर क्या-क्या सोचना और क्या-क्या संदेश जो है वो माता अपनी पुत्री को दे रही है, क्योंकि माता चाहती है कि उसकी पुत्री के साथ वो सब ना हो जो उनके साथ हुआ। अपने अनुभवों से सीख करके जो भी वो अपनी पुत्री को बता सकती हैं, बता रही हैं, उसे समाज के बारे में बता रही है, क्योंकि उनकी पुत्री अभी भी बालिका है, है ना, वो मैच्योर नहीं हुई अभी तक, मतलब मैच्योरिटी आ गई है तभी शादी हो रही है ऑफ कोर्स, पर अभी समाज की उतनी परख नहीं है, है ना। अब तक उन्होंने सिर्फ अपनों के बीच में समय बिताया, अब उन्हें एक पराए घर में जा कर के भी समय बिताना है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो माता है अपनी पुत्री को बता रही हैं। साथ ही साथ ये जो पोएम है, ये जो कविता है ऋतुराज जी की, ये एक तरह से एक सटायर आप कह सकते हैं, कटाक्ष है। कटाक्ष किसके ऊपर है? समाज की कुरीतियों के ऊपर भी, कि कैसे स्त्रियों का शोषण किया जाता है, दहेज के नाम पर पे, माफ़ कीजिएगा, दहेज के नाम पर उन्हें प्रताड़ित किया जाता है। और इस पोएम में पर्टिकुलरली या मुख्य तौर पे एक लाइन भी है, एक वाक्य भी ऐसा है जिसमें ये कहा जाता है कि आग जो है वो रोटियां सेकने के लिए है, जलने के लिए नहीं। ये मैं आपको आगे भी बताऊंगा, पर ये पोएम मेन इसी के बारे में है। साथ ही साथ कविता में कोरी भावुकता नहीं बल्कि माँ के संचित अनुभवों की पीड़ा का प्रमा-, की प्रमाणिक अभिव्यक्ति है। <clears throat> कि ये जो छोटी सी कविता है इसके ज़रिए स्त्री जीवन में जो जो दुख है इसे ऋतुराज जी ने प्रकट किया है। जैसा मैंने आपको बताया, ऋतुराज जी जो है ये अपने समय के दूसरे कवियों की तरह नहीं थे, वो भी समाज के बारे में लिखते थे। प्रेमचंद जी ने दो बैलों की कथा लिखी, गोदान लिखा, अच्छी अच्छी रचनाएं उन्होंने भी लिखी, पर ये डायरेक्ट लिखते थे। इनको अपनी बातें कहने के लिए किसी फिक्शनल स्टोरी को बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, कोई कहानी लिखने की, कोई निबंध लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। ये कविताओं के ज़रिए ही अपनी बात कह देते थे। तो अब समाज में उस समय बहुत कुरीतियाँ थी, आज भी ये कुरीति है। जो पुरुष इस वीडियो को देख रहे हैं उन्हें ये बात समझनी चाहिए कि स्त्रियों का वो सम्मान करे। ऐसा मैं नहीं, ऋतुराज जी चाहते थे, मैं भी चाहता हूँ। तो कन्यादान कविता जो है ये स्त्री जीवन के बारे में है कि स्त्री जीवन में कितने दुख है और कैसे वो अपना सब कुछ त्याग करके एक दूसरे घर में जाती है, और जो व्यथा है माता और पुत्री का संवाद है इसमें। चलिए कन्यादान देखते हैं, माफ़ कीजिएगा। कितना प्रामाणिक था उसका दुख, चलिए थोड़ा और जूम इन करते हैं। कितना प्रामाणिक था उसका दुख लड़की को दान में देते वक्त, जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो। तो इन शुरुआती तीन लाइनों के ज़रिए ऋतुराज जी कह रहे हैं कि जैसा मैंने बताया, माता के मन की व्यथा, कि माँ के मन में ये जो इमोशंस जो उमड़ रहे हैं, जो भावनाएं उमड़ रही हैं, उसके बारे में ये है कि वो अपना सब कुछ देना चाहती है। सब कुछ यानी कि अपने पैसे नहीं, अपनी संपत्ति नहीं, अपना ज्ञान, अपना अनुभव, ताकि पुत्री को किसी भी प्रकार से उस तरह के या किसी भी तरह के कष्ट ना हो जैसे उन्हें होने चाहिए हो हुए थे या फिर किसी और को हो सकते हैं। तो वो नहीं चाहती कि पुत्री के साथ कोई भी कष्ट हो, कोई कष्ट हो उन्हें। तो कितना प्रामाणिक था उसका दुख, माता का दुख, है ना। यहाँ पे उसका कौन है? माता है। लड़की को दान में देते वक्त कन्यादान, दान यानी कि कन्यादान, जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो, माता के लिए उसकी पुत्री ही उसकी अंतिम पूंजी है। कहते हैं ना कि माता और पुत्रियां समीप होते हैं और पुत्र, माफ़ कीजिएगा, पिता और पुत्र समीप होते हैं, ज़्यादा समीप होते हैं एक दूसरे के। तो माता की अंतिम पूंजी है। कविता में एक बार ये जो लिखा गया अंतिम पूंजी, तो क्वेश्चन कई बार आता है कि माता ने पुत्री को अपनी अंतिम पूंजी क्यों कहा है, तो इसका आंसर आप क्या लिखेंगे? माता ने पुत्री को अपनी अंतिम पूंजी इसलिए कहा है क्योंकि पहली बात तो जो मैंने थोड़ी देर पहले बताई, क्योंकि माता और पुत्री एक दूसरे के ज़्यादा समीप होते हैं। माता और पुत्री जो है वो एक दूसरे के सुख दुख के साथी हैं। हाँ, आपको यही लिखना है। कुछ लोग सोचते हैं सर सुख दुख के साथी हैं, समीप है, ये सब तो कॉमन चीज़ें हुई। देखो आंसर हमेशा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो ज़रूरी नहीं है, सुन रहे हो ना? हाँ, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आंसर नहीं लिखना है। माता को पुत्री अपनी अंतिम, माफ़ कीजिएगा, पुत्री को माता अपनी अंतिम पूंजी इसलिए मान रही है क्योंकि माता पुत्री के संबंध जो है वो ज़्यादा अच्छे हैं, माता पुत्री के समीप है, माता और पुत्री एक दूसरे के सुख दुख के साथी है। क्यों? क्योंकि दोनों स्त्रियां हैं, दोनों को स्त्री जीवन से होकर के गुजरना है। माता भी किसी और के घर से ब्याह के किसी और के घर में आई, वहाँ पे उन्होंने एडजस्ट किया, रही। उसी तरह से उसी प्रकार पुत्री को भी वही करना है। तो माता और पुत्री का रिलेशन समझ पा रहे हो, दोनों को एक ही प्रकार के अनुभव हो रहे हैं, है ना। तो यही इसका आंसर है। और इस क्वेश्चन क्वेश्चन आंसर्स की भी स्लाइड मैंने डाली है इसमें, ताकि टेक्स्ट बुक टेक्सुअल क्वेश्चंस के आंसर आपको पता चल जाए। ठीक है, तीन लाइनों का मतलब समझ में आ गया। आगे देखते हैं। नहीं समझ में आया कितना प्रामाणिक था उसका दुख। प्रामाणिक का अर्थ क्या होता है? प्रामाणिक यानी कि ऐसा जिसका कोई प्रमाण ना हो या फिर प्रमाण भी कम पड़ जाए, है ना। जैसे सूर्य जो है वो पूर्व से निकलता है, इसका कोई प्रमाण है? हाँ, आप प्रमाण दे दोगे कि हाँ ये पूर्व दिशा है, देखो इसके सामने वाली दिशा पश्चिम है। कहने का मतलब क्या है? एक ऐसा सच जिसको साबित करने के लिए सबूत भी कम पड़ जाए, यानी कि उससे बड़ा सच कुछ हो ही नहीं सकता, उसको प्रमाणिक कहा जाता है। उसका दुख मतलब माता का दुख बहुत बड़ा सत्य है। क्यों? जब वो लड़की को दान में दे रही है, क्योंकि अब ये बिछड़ने का समय है, लड़की की विदाई का समय पास में आ गया है, जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो।
लड़की अभी सयानी नहीं थी, अभी इतनी भोली सरल थी। सयानी शब्द का अर्थ क्या है? वही सयानी यानी कि समझदार, या अभी उतनी मैच्योर नहीं थी, है ना। सयानी नहीं थी, इतनी समझदार नहीं थी, अभी इतनी भोली सरल थी, क्योंकि देखिए भारत में उस समय शादियां लड़कियों की जल्दी कर दी जाती थी, है ना। जल्दी इन द सेंस कब की जाती थी, आ, अब समझ सकते हैं अठारह बीस से पहले, यानी कि जब तक उनका टीनेज चल रहा है तभी तक शादियां हो जाया करती थी। हालांकि अभी ऐसा नहीं होता। तो अभी लड़की भोली सरल है, अभी उसको समाज के बारे में नहीं पता, दुनियादारी नहीं पता, कि उसके कि उसे सुख का कि उसे सुख का आभास तो होता था लेकिन दुख बांचना नहीं आता था। बांचना शब्द का अर्थ होता है बांटना, है ना। बांचना का अर्थ होता है बांटना। कि उसे सुख का अनुभव होता था, क्योंकि देखिए जब लड़की माता पिता के घर में रह रही है तो उसे सुख है, ऐसा नहीं है कि बाहर जाके दुख मिलेगा। मैं तो शुभकामनाएं देता हूँ कि सभी को सुख मिले, पर क्या है कि जब आप किसी नए परिवेश में जाते हैं, नए पर्यावरण में, नए घर में जाते हैं, तो परिस्थितियां बदल जाती है ना। जैसी सिचुएशंस इस घर में उस घर में नहीं होंगी, तो थोड़ा एडजस्ट करना पड़ता है, तो दुख सुख तो आते जाते रहते हैं। तो लड़की जो है बहुत भोली सरल थी, उसे सुख का आभास होता था। इस लाइन से कवि क्या कहना चाहते हैं ऋतुराज जी? इस पंक्ति से ये कहना चाहते हैं कि क्योंकि जो कन्या है, जो स्त्री है, कौन, जो पुत्री है, वो अब तक अपने माता पिता के साथ सुख से रहती थी, माता पिता से बिना हिचकिचाए जो उसे चाहिए होता था, जिस चीज़ की आवश्यकता होती थी मांग लेती थी। लेकिन अब क्योंकि वो पराए घर में जाने वाली है तो उसे दुख बांटना आना चाहिए, है ना। तो क्योंकि दुख बांटना क्यों आना चाहिए? क्योंकि पराए घर में पराए लोग होते हैं, है ना। तो जब तक वो अपना दुख बांटेगी नहीं तब तक लोगों को कैसे पता चलेगा कि उसे दुख है। अंदर घुट घुट के जीने से तो अच्छा है ना कि आप अपना दुख बांटे, दुख बांटे लोगों के साथ। पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की, माफ कीजिएगा, पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की, कुछ तुकों और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की। ये बहुत ही ज़बरदस्त उन्होंने लिखा है, चलिए फिर से समझते हैं। पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की, कुछ तुकों और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की। यहाँ पे कवि ऋतुराज जी क्या कहना चाहते हैं? तो यहाँ पे ऋतुराज जी ये कह रहे हैं कि पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की, कुछ तुकों और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की, लयबद्ध पंक्तियों। अब ये बड़ी कमाल की उनकी लाइन है। यहाँ पे वो क्या कह रहे हैं, पाठिका थी, पाठिका यानी कि स्टूडेंट, एक तरह से इसका लिटरल मीनिंग यही है। यहाँ पे वो ये कहना चाहते हैं धुंधले प्रकाश, धुंधले प्रकाश से उनका मतलब है अधूरा ज्ञान, कि अब तक जो लड़की है वो बहुत जवान है, काफ़ी यंग है। मैंने आपको बताया है भारत में जल्दी शादियाँ होती थी हमेशा, तो अभी लड़की बहुत यंग है, धुंधला प्रकाश अधूरा ज्ञान, यंग है, काफ़ी जवान है, युवा है, तो जीवन का अनुभव कम है, तो उन्होंने हमेशा, उन्हें पता ही नहीं है कि स्त्री जीवन होता कैसा है, है ना। अपना बालपन लड़कपन उन्होंने तो पूरा निकाल दिया, किसमें, अपने मायके में, और अब एकदम से उन्हें एक दूसरे घर में जाकर के एडजस्ट होना है। धुंधला प्रकाश यानी कि अधूरा ज्ञान, पाठिका थी वह किसकी, अधूरे प्रकाश की, कि अभी तक उनके पास पूरा ज्ञान नहीं था। मतलब जब लड़कियां जवान होती हैं तो विवाह के बाद क्या-क्या दुख आते हैं उसके बारे में वो सिर्फ सुनती हैं अपनी माता से, कि जब उन्होंने नए नए, जब उनकी माता नया नया ब्याह करके अपने घर आई थी तो उन्हें किस प्रकार के दुख हुए थे, अपनी सहेलियों से कि उनकी सहेलियां अगर उनका विवाह हुआ या उनकी सहेली या बहनों का विवाह हुआ, है ना। मतलब अब तक सिर्फ सुना है, धुंधला प्रकाश अधूरा ज्ञान, क्लियर कुछ नहीं पता है, स्पष्ट नहीं है, उन्हें बस अंदाजा है कि हाँ हाँ ये ये दुख आ सकते हैं, पर दुखों का या सुखों का अनुभव नहीं है। पाठिका थी वह दो चीजों की पाठिका थी, पाठिका थी माफ कीजिएगा, धुंधले प्रकाश की, और पाठिका थी कुछ तुकों और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की। तुको यानी कि क्या, तुक यानी कि होता है अनुमान लगाना। कभी हम हिंदी में बात करते हैं, आजकल तो इतनी हिंदी लोगों को नहीं आती, पर कभी-कभी हिंदी में बात करते हैं और अगर कोई आपसे कहे कि इस बात का कोई तुक नहीं बन रहा, यानी कि इस बात का कोई या एक मीनिंग नहीं बन रहा, कोई सेंस नहीं बन रहा। और तुक का मतलब होता है अनुमान लगाना, कि सामने वाला गेस कर रहा है लेकिन फिर भी कर नहीं पा रहा है, थोड़ा कंफ्यूजिंग सुनाई दे रहा है। एक शब्द में समझिए, तुक शब्द का अर्थ है अनुमान लगाना, गेस करना, कि जैसा मैंने कहा धुंधला प्रकाश, लड़की के पास अधूरा ज्ञान है, उसे कुछ क्लियर नहीं पता क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला। जब वो और कुछ तुकों और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की पाठिका थी, पाठिका यानी कि आ, मैंने बताया तो था, हाँ स्टूडेंट, माफ करना मैं भूल गया था, पाठिका यानी कि स्टूडेंट, एक सेकंड के लिए दिमाग से निकल गया था, भूला नहीं था, सरूब है तुम्हारा। पाठिका यानी कि वही स्टूडेंट। तो स्टूडेंट किसको बोलते हैं, जो किसी से नॉलेज ले। अभी लड़की के पास, अब देखो हमें तो ये बात पता है इंसान अपने एक्सपीरियंसेस से बहुत कुछ सीखता है, पर लड़की के पास एक्सपीरियंस तो नहीं है, तो वो किस चीज़ से सीख रही है, धुंधले प्रकाश से, अधूरा ज्ञान, जो कहीं सुनी बातें उसने सुनी अपनी सहेली से, अपनी माँ से, कि विवाह के बाद क्या-क्या दुख होते हैं। और कुछ तुको, और दूसरा वो किससे सीख रही है, तुकों से, यानी कि अपने अनुमान से। जब वो दूसरों की कहीं सुनी बातें सुनती हैं तो उससे वो अपना एक अनुमान लगाती है कि क्या-क्या हो सकता है। और लयबद्ध पंक्तियों की, कि अनुमान लगाने के बाद वो जो सोचती है अपने बारे में, माफ़ कीजिएगा, अपने आने वाले जीवन के बारे में कि किस प्रकार के कष्ट हो सकते हैं, क्या-क्या हो सकता है। और बहुत सारी लड़कियां काफ़ी एक्साइटेड भी होती हैं, है ना, क्योंकि जब विवाह करके आप किसी नए घर में जा रहे हैं तो लोग सुख की अपेक्षा के साथ जाते हैं कि एक जीवन साथी के साथ जा रहे हैं तो अब सुख ही सुख होगा, है ना। पर सुख की अपेक्षा है, दुख का भय है, तो समझ पा रहे हैं, कंफ्यूज्ड है, धुंधला प्रकाश अधूरा ज्ञान, तुक यानी कि अनुमान लगा रही है, ये हो सकता है वो नहीं हो सकता। कुछ लयबंद पंक्तियों की उनकी अनुमान के बारे में लिखा है कि वो जीवन का अनुमान लगा रही हैं। फिर से फर्स्ट सेकंड पैराग्राफ देखते हैं। लड़की अभी सयानी थी, अभी इतनी भोली भोली सरल थी, लड़की काफ़ी भोली सरल है, अभी वो इतनी समझदार नहीं हुई है, सयानी यानी कि समझदार नहीं हुई है, कि उसे सुख का आभास तो होता था लेकिन दुख बांचना नहीं आता था। बांचना का शब्द शाब्दिक अर्थ तो मेरे अनुसार बांटना होता है, पर कोई कोई आपको ये भी कहेगा कि बांचना का अर्थ होता है बताना या फिर शेयर करना। शेयर करना तो बांटना एक ही हो गई। बांचना का अर्थ है प्रदर्शित करना, किसी चीज़ की प्रदर्शन करना, यानी कि कोई चीज़ बांटना। आप अपना दुख बांटोगे तो एक तरह से आप उसको प्रेजेंट ही तो कर रहे हो ना, प्रदर्शन ही तो कर रहे हो ना। तो दुख बांटना यानी कि दुख सामने रखना, दुख कहना लोगों से अपना, तो ये इसका एक अर्थ है। और साथ ही साथ क्या है, पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की, दुख बांचना नहीं आता था। इससे क्या कह रहे हैं वो, इस लाइन से कवि ये कहना चाहते हैं ऋतुराज जी की लड़की ने मायके में सुख भोगा था, उसे किसी प्रकार का दुख अनुभव नहीं होने दिया माता पिता ने, और उन्हीं की पुत्री थी तो वो उनसे प्रेम करते थे, पर परिया पराए घर में कैसा व्यवहार होगा उन्हें पता नहीं। तो माता कहती है दुख बांचना उसे नहीं आता, दुख बर्दाश्त करना नहीं आता। बांचना का एक और शब्द शाब्दिक अर्थ ये भी आपसे लोग कहेंगे कि बर्दाश्त करना नहीं आता, ये ज़्यादा सही हो सकता है। लेकिन इस एक लाइन के दो मीनिंग है। एक मीनिंग तो ये है कि माता जो है पुत्री से कह रही है कि उसे दुख बांटना यानी कि दुख बांटना नहीं आता था। दुख बांटना कब आएगा? जब दुख मिलेगा तभी तो बांटना आएगा ना। जिसने पूरा मायके में सुख ही बिताया, माँ बाप की लाडली बन के रही, उसे दुख बांटना कैसे आएगा? और दुख बांटना का एक और अर्थ हो सकता है दुख बर्दाश्त करना नहीं आता था। इसका भी रीजन क्या है कि मायके में तो सुख ही मिला, दुख तो मिला नहीं, तो बर्दाश्त कभी किया नहीं, तो एकदम से कैसे हो जाएगा? ये दोनों मीनिंग है, दोनों मीनिंग गलत नहीं है, पर मेरे हिसाब से बर्दाश्त करने वाला मीनिंग जो है वो अब ज़्यादा सही हो सकता है। दुख बांचना का भी मीनिंग सही है। मैं तो यही सजेस्ट करूंगा जब भी स्कूल्स खुलेंगे आप अपने टीचर्स से पूछिए, वो जो आपको मीनिंग बताए आप उसके साथ जाइएगा। मेरे हिसाब से तो दोनों गलत नहीं है, क्योंकि देखो टू बी ऑनेस्ट मैंने ऋतुराज जी से फ़ोन पे बात नहीं की, उन्होंने मुझे नहीं बताया कि उन्होंने क्या सोच के ये लिखा। 1940 भारत की आज़ादी से पहले ही वो गुजर चुके थे शायद, तो मुझे भी नहीं पता, मैं सिर्फ अनुमान लगा सकता हूँ जितना मैंने उनको पढ़ा है। आपके टीचर्स भी यही करते हैं, किसको पता, CBSE वालों को बताया है क्या ऋतुराज जी ने? माफ़ करना, ऑफेंसिव वे में मत लेना। कहने का मतलब यही है कि भावार्थ का अर्थ ही यही होता है कि इस लाइन को पढ़ के आपके मन में क्या भावना जागी है, उसका अर्थ आप लिखिएगा। चलिए आगे देखते हैं।
इसका समझ में आ गया ना, पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश, अधूरा ज्ञान था। दूसरी कुछ तुको अनुमान लगाती थी शादी के बाद क्या होगा क्या नहीं होगा। लयबद्ध पंक्तियों की सोचती थी कि क्या क्या हो सकता है शादी के बाद, क्या क्या नहीं हो सकता। माँ ने कहा पानी में झांक कर। अब ये जो यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो हिस्सा है, इसमें माता जो है अपनी पुत्री को सीख दे रही है। एग्जाम में CBSE के बोर्ड में ये क्वेश्चन भी आ चुका है कि कोई दो सीखें स्पष्ट कीजिए जो कन्यादान कविता में माता अपनी पुत्री को देती हैं। तो आपको ये सीखें पता होनी चाहिए, ज़्यादातर ईजी है, आपको कुछ अभी याद हो सकती हैं। माता ने कहा पानी में झांक कर अपने चेहरे पर मत रीझना, ये पहली सीख दी है माता ने, है ना। तो माँ क्या कह रही है बेटी से कि तुम्हारा जो सौंदर्य है वो नश्वर है, शरीर तो नश्वर है ही, सौंदर्य भी नश्वर है। आज आप लोग टेंथ में पढ़ रहे हैं, काफ़ी यंग है, है ना, पर आज से 20 साल बाद, 30 साल बाद आप भी मिडिल एज में आएंगे, ओल्ड एज में, वृद्धावस्था में आएंगे, तो ये रूप जो है ये सदा नहीं रहेगा। जब तक आपकी अटैचमेंट ऐसी चीज़ों के साथ रहेगी जो परमानेंट नहीं है, टेम्पररी है, तब तक आपको दुख मिलता ही रहेगा। तो माँ ने क्या कहा, एक तरह से यहाँ पे एक लाइन में बताऊं कि सूरत पे नहीं सीरत पे जाना। माँ यही कह रही है कि पानी में झांक कर अपने चेहरे पे मत रीझना, यानी कि अपने रूप पर, सौंदर्य पर कभी अभिमान मत करना। आग रोटियां सेकने के लिए है, जलने के लिए नहीं। <clears throat> अब ये इसका अर्थ बड़ा कमाल का है, आग रोटियां सेकने के लिए है, जलने के लिए नहीं। इसका एक शाब्दिक अर्थ तो ये है कि आपको पता है दहेज प्रथा थी हमारी समाज में, लड़कियों को प्रताड़ित किया जाता था, है ना। तो वो यही कह रही हैं, आग का अर्थ ये नहीं है कि वो फायर, लिटरल आग नहीं है। आग का अर्थ ये भी है दुख की आग, पीड़ा की आग, शोषण की आग, है ना, प्रताड़ित होने की आग, है ना, कि अब किसी के साथ कुछ अन्याय हो रहा है तो उसके अंदर आग तो लगेगी ना, उसे दुख तो होगा। तो यही कह रही है कि आग जो है वो रोटियां सेकने के लिए, जलने के लिए नहीं है। तुम्हें दुखी होने की कभी कोई ज़रूरत नहीं है, है ना। तुम कभी भी कोई ऐसा कदम मत उठाना, है ना, जिससे माँ बाप और समाज के लिए अच्छा ना हो, है ना। अपने जीवन के साथ कुछ मत करना अंट शंट, और साथ ही साथ कभी दुख में मत जलना तुम हमेशा। मतलब माता ये कह रही है कि आग जो है वो रोटियां सेकने के लिए, दुख तुम्हें जलाने के लिए नहीं है, तुम मजबूत रहना। और माता पिता तो उसके हैं ही, है ना। तो अपने अंदर ही अंदर मत कुड़ना, आग रोटियां सेकने के लिए है, जलने के लिए नहीं। इन पंक्तियों के जरिए ऋतुराज जी समाज की कुरीतियों पर कटाक्ष करते हैं। मैंने पहले ही कहा था पोएम स्टार्ट करने से पहले, सटायर भी है ये, कटाक्ष करते हैं और कहते हैं कि ये समाज की कुरीतियां हैं, पर माँ, माँ जानती है, क्योंकि माँ भी समाज का हिस्सा है, कि ये समाज की कुरीतियां हैं, पर तुम ये मत करना। वस्त्र और आभूषण शाब्दिक भ्रमों की तरह बंधन है स्त्री जीवन के लिए। ये एक और सीख दे रही है माता कि वस्त्र और आभूषण, जब स्त्रियां जवान होती हैं तो उन्हें वस्त्रों का, आभूषणों का लोभ, लोभ नहीं कह सकते, क्रेज होता है काइंड ऑफ कि उन्हें वो बड़ी आकर्षित करती हैं ये सारी चीज़ें। पर तुम, ये भ्रम है, ये इल्यूजन है, ठीक है। ये ज-, अ, भ्रम यानी कि क्या? भ्रम ऐसा है कि मिराज आपको पता होगा, कोई रेगिस्तान में भटक गया है, उसे पानी कहीं दिखता है, वास्तव में पानी है नहीं। वो जितना पास जाता है वो पानी उससे उतना दूर जाता है। ऐसा है कि मानो किसी गधे के ऊपर कोई बैठा है और उसने एक फिशिंग रॉड से गधे के सामने गाजर टांग दी है, वो गाजर क्या कभी उसे मिलेगी? कभी नहीं। भ्रम जो है वो इसी बेसिस पे काम करते हैं। भ्रम का अर्थ क्या है? जो सत्य नहीं है, जो सत्य नहीं है उसके पीछे भाग लो, मिल भी जाएगा तो सुखी नहीं होगे, संतुष्ट नहीं होगे, और या तो जिंदगी भर भागते रहोगे पर जो सोचा वो कभी मिलेगा नहीं। तो माँ भी यही कह रही है, तो माँ भी यही कह रही है कि जिस चीज़ की अपेक्षा है तुम्हें वो चीज़ तुम्हें नहीं मिलेगी, तो इन भ्रमों में मत पड़ना, है ना। ये सारे भ्रम है, बंधन है स्त्री जीवन की। ये भी क्वेश्चन आ सकता है, माँ ने वस्त्र और आभूषण को स्त्री जीवन का बंधन क्यों कहा है? इसीलिए कहा है क्योंकि ऋतुराज जी का मानना है कि स्त्री जीवन सिर्फ वस्त्र और आभूषण के लिए नहीं है। वस्त्र और आभूषण तो स्त्री जीवन का एक छोटा सा हिस्सा है, पर यदि स्त्री वस्त्र और आभूषण को सब कुछ मानेगी तो उसका पूरा जीवन, स्त्री होना देखिए बड़े गर्व की बात है। ये वो सभ्यता है जहाँ पे ये बात कही गई है कि जहाँ पे नारियों की पूजा नहीं, नारियों का सम्मान नहीं, वहाँ देवता तक वास नहीं करते, है ना। तो स्त्री जीवन पूरा सिर्फ वस्त्रों के आसपास सिमट करके ना रह जाए, उससे काफी बड़ा है स्त्री जीवन। माँ ने कहा लड़की होना पर लड़की जैसा दिखाई मत देना। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि माँ यहाँ पे कह रही है स्त्रियों से कि, आ, माफ़ कीजिएगा, अपनी बेटी से कि तुम लड़की होना, यानी कि लड़की के सारे गुण तुम में होने चाहिए, कोमल होना, अच्छी होना, चंचल होना। देखिए ये मैं लेबल नहीं कर रहा, है ना, ज़रूरी नहीं है सारी लड़कियां चंचल हो, कोमल हो, पर यूजुअली ऐसा ही कहा जाता है ना। कविता जो है किसी एक के पर्सपेक्टिव से नहीं, पूरे समाज के पर्सपेक्टिव से लिखी जाती है। तो यूजुअली लड़कियां जो हैं वो कोमल होती हैं, अच्छे हृदय की होती हैं। तो फिर माँ बोल रही लड़की होना मतलब लड़की जैसा ही रहना, है ना, अपनी अच्छाई को, लड़की होना यानी कि अपनी अच्छाई, अपनी अच्छाई को मत छोड़ना, पर लड़की जैसा दिखाई मत देना। पर वो कहते हैं ना कि इतना कड़वा मत बनो कि लोग थूक दे, और इतना मीठा मत बनो कि लोग निगल जाए, कि अपनी अच्छाई को इतना मत दिखा देना कि लोग तुम्हारी अच्छाई का फ़ायदा उठाए, है ना। लड़की जैसा दिखाई दोगी, अपनी अच्छाई हर जगह दिखाओगी तो लोग तुम्हारा दुरुपयोग कर सकते हैं तुम्हारी अच्छाई का। तो बच्चों ये थी ऋतुराज जी की कविता। आपको कोई भी डाउट है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मैं shubham gupta, और चलिए हाँ क्वेश्चन आंसर्स देखते हैं। आ, ये टेक्सचुअल क्वेश्चंस हैं, मैंने कुछ अलग से बोर्ड क्वेश्चंस और टेक्सचुअल क्वेश्चंस मिला करके लिखे हैं। चलिए ये अभी हमने डिस्कस किया। आपके विचार से माँ ने ऐसा क्यों कहा है कि लड़की होना पर लड़की जैसा दिखाई मत देना। अब मैं स्लाइड नीचे कर देता हूँ, है ना। अब अपने मन में खुद आंसर सोचिए, मैंने क्या बताया। देखिए हिंदी में यही सबसे बड़ी बात है, कविताओं में किसी को नहीं पता सही अर्थ क्या है। अगर आपको थोड़ा बहुत भी अंदाज़ा है आप लिख सकते हैं। मैंने कहा भावार्थ भावना, लाइन पढ़ के आपके मन में क्या भावना आ रही है। आपके विचार से माँ ने ऐसा क्यों कहा कि लड़की होना पर लड़की जैसा दिखाई मत देना। माँ ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि माँ चाहती है कि लड़की अपने लड़की होने के गुण रखे, अच्छा अच्छी रहे। लड़की होना यानी कि उसकी अच्छाइयाँ, वो अच्छी रहे, पर इतनी अच्छी ना बने कि लोग उसका दुरुपयोग करें, है ना। देखिए लड़की की कोमलता को उसका सबसे बड़ा गुण माना जाता है। लड़की की कोमलता को उसका सबसे बड़ा गुण माना, उसे लड़की जैसा ना दिखने अर्थात लड़की जैसा दिखने अर्थात अपनी कमजोरी को प्रकट करने से सावधान करती है कि अपनी कमजोरी मत बताना ताकि लोग तुम्हारा फायदा मत उठाए, ये फायदा ना उठाए। ये जो यहाँ पे लिखा है ये भी सही है, जो आपने और मैंने डिस्कस किया वो भी सही है। यहाँ पे कमजोरी एक एक्स्ट्रा ऐड किया है, कुछ गलत नहीं है, कंफ्यूज नहीं होना कभी, ठीक है। आग रोटियां सेकने के लिए है, जलने के लिए नहीं। इन पंक्तियों में समाज ने स्त्री की किस स्थिति की ओर संकेत किया है, है ना। इन पंक्तियों में समाज द्वारा नारियों पर किए गए अत्याचारों की ओर संकेत किया गया है। समाज में अक्सर नारी को जलाए जाकर जलाए जाने की प्रथा है, ठीक है, ये एक है। और साथ ही साथ एक और रीजन मैंने आपको क्या बताया था, आग का अर्थ शाब्दिक आग से आग से नहीं है, आग का अर्थ मतलब फायर से नहीं है, दुख की आग से भी है। एक तरह से ये मेटाफर है, मेटाफर नहीं, शायद सही शब्द क्या होगा, सिंबॉलिज्म आप कह सकते हैं कि एक सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है आग जो है किसका, आ, आ, दुख का। आग यानी कि दुख, और एक आग मतलब ये भी है कि स्त्रियां को जलाना नहीं चाहिए। और क्या है, माँ ने बेटी को सचेत करने सचेत करना क्यों जरूरी समझा? क्योंकि ऋतुराज जी जानते हैं कि समाज में स्त्रियों के प्रति कुरीतियां हैं, स्त्रियों को प्रताड़ित किया जाता है, और ऋतुराज जी अपने युग के उन कवियों की तरह नहीं है जो प्रकृति के बारे में लिखे, सौंदर्य के बारे में लिखे, जितना अच्छा दिन उतनी अच्छी दुनिया। वो समाज की सच्चाई को सामने लाते हैं, है ना। कि बेटी अभी सयानी थी, उसकी उम्र काफ़ी कम थी और वह समाज में व्याप्त बुराइयों से अनजान थी। ये भी रीज़न है कि माँ ने क्यों ज़रूरी समझा बेटी को सचेत करना, क्योंकि बेटी अभी काफ़ी जवान है, युवा है, उसे सुख का अनुभव तो होता है पर दुख बाँचना नहीं आता। याद कीजिए ये लाइनें। तो इस वजह से माँ ने हमेशा बेटी को सचेत किया ताकि बेटी का कोई दुरुपयोग, गलत फ़ायदा ना उठाए। तो बच्चों ये थी कविता ऋतुराज जी की कन्यादान। मैं आशा करता हूँ ये आपको समझ में आई होगी। और मैं shubham gupta विदा लेता हूँ। और अगर आपको कोई और वीडियो चाहिए, कोई और पोयम या चैप्टर की, तो ज़रूर बताइए, हम पहले उसे कंसिडर करेंगे। आपके समय के लिए शुक्रिया।